हेलो, नमस्कार। neev institute के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। ये class है Psychology की और जिसमें हम डिस्कस कर रहे हैं अपनी पर्सनैलिटीज़ की थ्योरीज को। मेनली जो है हमने दो थ्योरीज को यहाँ पे डिस्कस कर चुके हैं। अब आज जो है वो नेक्स्ट थ्योरीज को यहाँ पे हम जो है वो डिस्कस करेंगे। लेकिन अपनी class को कंटिन्यू करने से पहले कुछ इन्फॉर्मेशन है जो मैं आपके साथ शेयर कर देती हूँ, उसके बाद जो है हम अपनी class को कंटिन्यू करेंगे। आपको यहाँ पे स्क्रीन पे दिख रहा होगा मिशन HPSSC। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है HPSSC के अंदर जितने भी एग्जाम आते हैं, जैसे हो गया आपका HP TET हो गया, एचपी पुलिस का हो गया, या फिर पटवारी या फिर क्लर्क का एग्जाम, जितने भी एग्जाम आपके HPSSC के अंडर आते हैं, मेनली neev institute उन सभी एग्जाम को जो है वो टारगेट करता है। तो यहाँ पे जो मेनली अभी जो आपके पास बैच स्टार्ट हुआ है वो हुआ है HP TET का, यानी कि आपके मेडिकल के लिए, नॉन मेडिकल के लिए और आर्ट्स के लिए। तो मैं उन स्टूडेंट को बता दूं जिन्होंने अभी तक इस बैच को ज्वाइन नहीं किया है, उन्हें क्या करना है। उन्हें सिंपली जो है वो गूगल प्ले स्टोर पे जाना है और neev institute की एप्लीकेशन को सर्च करना है। जब आप neev institute की एप्लीकेशन को सर्च करोगे तो ये ब्लू कलर का लोगो आपको दिखाई देगा, जिससे आपको पता लग जाएगा कि इस एप्लीकेशन को आप, आपको जो है वो डाउनलोड करना है। जब आप इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लोगे तो दिए गए नंबर, जैसे मैं यहाँ पे लिख रही हूँ 94598 02085 पर कॉल करनी होगी। जब आप इस नंबर पे कॉल करोगे तो आपको जो है वो बैच में एनरोल कर लिया जाएगा। ये तो बात होगी हमारे जो हमने बैच स्टार्ट किया है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि आप जो है वो इस बैच को ही क्यों चुने। तो इसके कुछ बेनिफिट्स हैं जिन्हें हम डिस्कस कर लेते हैं। जैसे फर्स्ट है यहाँ पे वन वीक डेमो फ्री, यानी कि आपको यहाँ पे कोर्स परचेज करने से पहले वन वीक का डेमो जो है यहाँ पे फ्री दिया जाएगा। यानी आप अगर सेटिस्फाइड होंगे तभी इस कोर्स को परचेज करिएगा, अदरवाइज आप इसको स्किप भी कर सकते हो। सेकेंडली यहाँ पे डेली क्लासेस ली जाती हैं, वीकली टेस्ट होते हैं और डाउट सेशन भी यहाँ पे रखे जाते हैं। मेनली जो बात है यहाँ पे कि 20% डिस्काउंट दिया जाएगा कौन से स्टूडेंट के लिए, बीपीएल स्टूडेंट के लिए। वो बच्चे जिनकी आर्थिक स्थिति थोड़ी ठीक नहीं होती है उनके लिए यहाँ पे क्या है, 20% डिस्काउंट है जो हमारा फीस स्ट्रक्चर है। अगर मैं फीस स्ट्रक्चर की बात करूं तो यहाँ पे फीस स्ट्रक्चर रखा गया है वन ट्रिपल नाइन, यानी कि दो हजार रुपए के अंदर आपको जो है यहाँ पे HP TET का एक फुल कोर्स और एक फुल बैच जो है देखने को मिलेगा। और इस फीस स्ट्रक्चर के अंडर भी जो बीपीएल स्टूडेंट हैं उनके लिए 20% यहाँ पे लेस कर दिया गया है। तो ये एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन स्टूडेंट के लिए भी। ये तो बात होगी यहाँ पे जो बेनिफिट्स थे इस कोर्स को लेने के लिए।
नेक्स्ट हम बात करते हैं, ये कुछ इन्फॉर्मेशन है मेरे बारे में, और नेक्स्ट हम आज की जो हमारी क्लास है Psychology की, अब उसको जो है वो स्टार्ट करते हैं। मेनली हम जो है यहाँ पे क्या पढ़ रहे हैं, हम पढ़ रहे हैं यहाँ पे पर्सनैलिटीज की थ्योरी को। और पर्सनैलिटी की थ्योरी भी कौन सी, जो आती है आपकी टाइप अप्रोच के अंडर, ठीक है। जो भी थ्योरीज आपकी टाइप अप्रोच के अंडर आती है उनको यहाँ पे हम डिस्कस कर रहे हैं। मेनली जो है यहाँ पे चार थ्योरीज हैं जो टाइप अप्रोच के अंडर आती हैं, जिसमें से जो है वो हम दो थ्योरीज को है वो हम डिस्कस कर चुके हैं। वो दो थ्योरीज कौन थी, कौन सी थी, एक तो आपकी हिपोक्रेट्स की थ्योरी थी और सेकंड जो थी वो आपकी क्रेचमर की थ्योरी थी, ठीक है। हिपोक्रेट्स की थ्योरी में हमने क्या पढ़ा था, वो फ्लूइड्स के बारे में पढ़ा था, जो अलग-अलग फ्लूइड्स उन्होंने बताए थे। और जो हमारे पास क्रेचमर की थ्योरी थी उस, उसके अंडर हमने क्या पढ़ा था, उसके अंडर उन्होंने फोर टाइप बताए थे पर्सनैलिटी के, ठीक है। अस्थेटिक, एथलेटिक, जो फोर टाइप थे वो हमने डिटेल में जो है वो लास्ट वीडियो में डिस्कस कर लिया है, आ, कर लिया था। अब जो है हम जो हमारी थर्ड क्लासिफिकेशन है टाइप अप्रोच के अंडर, जो थर्ड क्लासिफिकेशन है उसे हम आज यहाँ पे डिस्कस करेंगे। वो थर्ड जो है टाइप या फिर जो हमारे पास थ्योरी है वो कौन सी है, वो है Sheldon classification. शेल्डन कौन थे? शेल्डन हमारे पास साइकोलॉजिस्ट थे जिन्होंने भी क्या बताई, पर्सनैलिटी के अपने अकॉर्डिंग जो है वो टाइप बताए, यानी क्लासिफाई किया पर्सनैलिटी को, ठीक है। Sheldon classification यानी ये थर्ड हमारे पास थ्योरी होगी टाइप अप्रोच के अंडर। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे शेल्डन क्लासिफाइड, यहाँ पे होगा पर्सनैलिटी इनटू थ्री टाइप। जो शेल्डन थे उन्होंने पर्सनैलिटी को, किसी पर्सन की पर्सनैलिटी को, व्यक्तित्व को क्या किया, तीन टाइप में डिवाइड किया, ठीक है। उन्होंने बोला कि तीन टाइप के क्या होते हैं, तीन टाइप की पर्सनैलिटी होती है, उसके अंडर कौन-कौन से जो है वो पर्सन आते हैं। जैसे फर्स्ट इन्होंने बताया एंडोमोर्फ। कौन से? एंडोमोर्फ, जिसे क्या बोला गया, विसेरोटोनिक भी बोला जाता है। ये एक पर्सनैलिटी की टाइप है, ठीक है। ये क्या है, एक पर्सनैलिटी की टाइप है। इस पर्सनैलिटी के जो पर्सन होते हैं वो कैसे होते हैं, इसके यहाँ पे करैक्टरिस्टिक्स नीचे लिखे हुए हैं, ठीक है। शेल्डन ने तीन बताई, जिसमें फर्स्ट है एंडोमोर्फ, ठीक है। एंडोमोर्फ या फिर उस पर्सनैलिटी को बोला जाता है विसेरोटोनिक, ठीक है। इस पर्सनैलिटी के जो पर्सन होते हैं वो कैसे होते हैं, वो सोशेबल होते हैं, उन्हें समाज में घुलना मिलना ज़्यादा पसंद होता है, फन लविंग होते हैं, लव ऑफ फूड होता है, ठीक है।
खाना पीना उन्हें ज़्यादा पसंद होता है। Such person are short and fatty with a round shape of body, ठीक है। उनकी फिजिक के बारे में यहाँ बताया गया है कि कैसे होते हैं, शॉर्ट होते हैं, फैटी होते हैं और राउंड शेप की बॉडी होती है, मतलब थोड़े फैटी फैटी होते हैं, रिलैक्स्ड रहते हैं, है ना, and has a need of affection, ठीक है। जितना प्यार वो देते हैं उतना वो चाहते भी हैं कि हमें जो है उतना ही प्यार मिले, ठीक है। मेनली ये कौन से पर्सन होते हैं जो क्या समाज में रहना, लोगों से बातें करना, समाज में एडजस्ट होना अच्छे से, ठीक है, ये सारी जो विशेषताएं हैं वो कौन सी इसमें होती हैं, पर्सनैलिटी में होती हैं, एंडोमॉर्फ पर्सनैलिटी में होती हैं। और ये किसके अकॉर्डिंग है, ये है शेल्डन के अकॉर्डिंग, ठीक है। ये बात होगी हमारे पास फर्स्ट जो उन्होंने पर्सनैलिटी को क्या किया, डिवाइड किया था तीन टाइप में, जिसमें हमने फर्स्ट को यहाँ पे डिस्कस कर लिया, वो है एंडोमॉर्फ, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं कि दूसरा उन्होंने कौन सा बताया, दूसरा उन्होंने बताया मीजोमॉर्फ। कौन सा, मीजोमॉर्फ यानी स्मेटोटॉनिक। कौन सी टाइप की पर्सनैलिटी है ये, स्मेटोटॉनिक पर्सनैलिटी। ये पर्सनैलिटी कैसी होती है, इस पर्सनैलिटी के जो पर्सन होते हैं वो कैसे होते हैं, वो थोड़े मस्कुलर टाइप के होते हैं, जिनके मसल्स जो होते हैं या फिर बोन्स जो होती हैं वो क्वाइट वेल डेवलप्ड होती हैं, ठीक है, एडवेंचरस होते हैं, कॉम्पिटिटिव होते हैं, टफ माइंडेड होते हैं, ठीक है, रिस्क टेकिंग होते हैं, अग्रेसिव भी होते हैं और बोल्ड होते हैं, डोमिनेंस होते हैं, ठीक है। ये सारी की सारी करेक्टरिस्टिक कौन से पर्सन की है, कौन सी पर्सनैलिटी की है, मीजोमॉर्फ पर्सनैलिटी, या ये टाइप है मीजोमॉर्फ और पर्सनैलिटी है यहाँ पे स्मेटोटॉनिक, ठीक है। कौन से पर्सन आगे यहाँ पे जो थोड़े बोल्ड होंगे, अपना डिसीजन रख पाएंगे, ठीक है, डोमिनेंस होंगे। डोमिनेंस का मतलब है कि अपना प्रभाव जो है वो हर जगह पे क्या है दिखा पाएंगे, टफ माइंडेड होंगे, कॉम्पिटिटिव होंगे, ठीक है, उन्हें मतलब रिस्क लेना उन्हें अच्छा लगता होगा। थोड़े अगर फिजिक की बात करें तो मस्कुलर टाइप होंगे, बॉडी बॉडी जो है वो उनकी अच्छी होगी, ठीक है, वेल डेवलप्ड बोन होंगे, ठीक है। ये सारी पर्सनैलिटी किसके अंडर आ जाती है, आपकी मीजोमॉर्फ के अंडर जो है यहाँ पे आ जाती है। अगर मैं एक और बात कहूँ आपसे तो जो हमने लास्ट की जो थ्योरीज पढ़ी हैं, जैसे क्रेचमर हो गया या फिर हिपोक्रेट्स हो गया, हिपोक्रेट्स तो उन्होंने वो फ्लूइड की बात की थी, जो सेकंड हमने पढ़ी थी क्रेचमर की, तो वहां से भी आप क्या है थोड़ा थोड़ा इसको रिलेट कर सकते हो, क्योंकि वहां की जो करेक्टरिस्टिक्स है ना उनकी, जैसे एथलेटिक है, एस्थेटिक है, जो वहां की करेक्टरिस्टिक्स है वो यहाँ पे थोड़ी थोड़ी मैच कर रही होंगी। आप, आपने देखा होगा, अगर आपने लास्ट वीडियो देखी है तो वो करेक्टरिस्टिक्स यहाँ पे भी मैच कर रही होंगी, तो आप वहां से भी इनको रिलेट कर सकते हो कि ये जो है वो क्रेचमर की कौन सी टाइप से, ये शेल्डन की कौन सी टाइप जो है वो मेल खा रही है, ठीक है। तो ये यहाँ पे विशेषताएं होंगी आपके पास मीजोमॉर्फ की, यानी स्मेटोटॉनिक पर्सनैलिटी की। थर्ड यहाँ पे आती है हमारे पास एक्टोमॉर्फ। कौन सी? एक्टोमॉर्फ, जिसे क्या कहा जाता है? जिसे सेरेब्रोटॉनिक भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सेरेब्रोटॉनिक पर्सनैलिटी भी कहा जाता है, ठीक है। ये जो एक्टोमॉर्फ होते हैं ये कौन से टाइप के पर्सन होते हैं? Such people are tall and thin, ठीक है, जो लंबे होंगे और पतले होंगे, ठीक है। Even though they may eat as much as the endomorph, they never seem to put on weight. मतलब कि जैसे बोलते हैं ना कि इसको खाया पिया लगता नहीं है, है ना, तो इसका वही मतलब है कि वो जितना मर्जी खा लें उनकी बॉडी पे वो नहीं लगता है, उनको उनका वेट जो है वो नहीं बढ़ता है, ठीक है। तो वो कैसे टाइप के होते हैं? थोड़े लंबे होते हैं, थिन होते हैं, ठीक है। और ऐसे पर्सन कैसे होते हैं, इनकी करेक्टरिस्टिक्स क्या है? इनकी ये थोड़े इंट्रोवर्ट होंगे, सेल्फ कॉन्शियस होंगे, प्राइवेट रहेंगे, ठीक है, थॉटफुल होंगे, लेकिन होंगे कैसे? थॉटफुल होंगे, ठीक है। प्राइवेट मतलब अपने में ही रहना इनको जो है वो ज़्यादा पसंद होगा, यानी कि जो ये सोशेबल नहीं होंगे ज़्यादा, ठीक है। जैसे हमारी फर्स्ट जो हमने टाइप पढ़ी थी उसमें क्या था, पर्सन क्या था, सोशेबल था, ज़्यादा जो समाज में था एडजस्ट अच्छे से कर पा रहा था। लेकिन ये जो एक्टोमॉर्फस टाइप के जो पर्सन है, जो ये सेरेब्रोटॉनिक पर्सनैलिटी है, ये कैसी पर्सनैलिटी होगी? जो थोड़ी इंट्रोवर्ट होगी, सेल्फ कॉन्शियस होगी अपने बारे में, है ना, प्राइवेट रहना पसंद करेगी, और साथ में ये क्या होंगे, थॉटफुल भी होंगे, ठीक है। ये थी हमारे पास तीन टाइप जो हमने यहाँ पे डिस्कस की, जो दी गई थी शेल्डन के द्वारा। शेल्डन ने क्या किया था, पर्सनैलिटी को तीन पार्ट में डिवाइड किया था। फर्स्ट आ गई एंडोमॉर्फस, सेकंड आ गई मीजोमॉर्फस और थर्ड आ गई आपके पास एक्टोमॉर्फस, ठीक है। यहाँ पे वन बाय वन जो है हमने इनको डिस्कस किया और साथ में हमने इनकी जो करैक्टरिस्टिक्स थी उनको भी देखा, ठीक है। अगर आप इनको रिलेट करके पढ़ोगे कि क्रेचमर की कौन सी जो पर्सनैलिटी की जो हमारे पास करैक्टरिस्टिक्स हैं वो शेल्डन की कौन सी टाइप से जो है वो मैच कर रही हैं, तो आपको ईजिली जो है वो लर्न हो जाएगा। नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे फोर्थ क्लासिफिकेशन आती है। ये जो हम पढ़ रहे हैं ये टाइप अप्रोच के अंडर अब हम पढ़ेंगे फोर्थ क्लासिफिकेशन। फर्स्ट हमने पढ़ी हिप्पोक्रेट की, सेकंड हमने पढ़ी क्रेचमर की, थर्ड हमने पढ़ी शेल्डन की, और अब हम पढ़ेंगे थ्योरी कार्ल जंग क्लासिफिकेशन की, ठीक है। इन्होंने भी क्या किया था, अपने अकॉर्डिंग जो पर्सनैलिटी थी उनको क्या किया था, डिवाइड किया था। यानी किसी पर्सन की पर्सनैलिटी को हम कैसे पता कर सकते हैं, ठीक है, कि इस पर्सन की जो पर्सनैलिटी है वो कैसी है, ठीक है। तो इन्होंने भी कुछ क्या देखे थे, कुछ टाइप इन्होंने भी डिवाइड किए थे। जैसे यहाँ पे लिखा है Jung divide all human being basically into two distinct type, ठीक है। इन्होंने दो टाइप में इन्होंने डिवाइड किया, ठीक है, कईयों ने थ्री में किया, कईयों ने फोर में किया, और इन्होंने जो कार्ल जंग थे इन्होंने दो टाइप में जो है वो पर्सनैलिटी को डिवाइड किया। कौन कौन सी? एक इंट्रोवर्ट एंड एक एक्सट्रोवर्ट, ठीक है। और बेस क्या था? According to their social participation and the interest which they take in social activities, ठीक है। जंग ने जो डिवाइड किया पर्सनैलिटी को, एक्सट्रोवर्ट और इंट्रोवर्ट को, वो किस बेस पे किया कि जो पर्टिकुलर पर्सन है उसकी जो सोशल एक्टिविटी है वो कैसी है, वो समाज में कितना एडजस्ट कर पाता है और कैसे एडजस्ट करता है, ठीक है। सोशल पार्टिसिपेशन कितनी है उसकी, उसके इंटरेस्ट क्या है अबाउट सोसाइटी, ठीक है, सोशल एक्टिविटी कितनी करता है वो। तो मतलब ये सारा उस आ, उन्होंने क्या किया, एक सोशल जो इन्वायरमेंट है उसको, उसके अकॉर्डिंग उन्होंने क्या किया, पर्सनैलिटी को डिवाइड किया। तो उन्होंने दो टाइप बताए, एक बताया इंट्रोवर्ट और एक बताया एक्सट्रोवर्ट। सबसे पहले हम बात करते हैं जो ये एक्सट्रोवर्ट पर्सनैलिटी होती है वो कैसी पर्सनैलिटी होती है। वो होती है जो ये पर्सन होते हैं ये सोशली ओरिएंटेड होते हैं, ठीक है, like to mix up with people, उन्हें लोगों के साथ घुलना मिलना जो है वो पसंद होता है, फन लविंग होते हैं, ऑप्टिमिस्टिक होते हैं, आशावादी होते हैं, टॉक्टिव होते हैं और स्पोर्टिव होते हैं, ठीक है। तो एक्सो जो एक्सट्रोवर्ट पर्सनैलिटी के पर्सन होते हैं वो कैसे होते हैं, वो सोशली ओरिएंटेड होते हैं, उन्हें आ, समाज के काम करना, आ, समाज में अपनी भागीदारी निभाना जो है वो अच्छा लगता है, आ, दूसरों से बातें करना अच्छा लगता है, ठीक है, मिक्सअप जल्दी हो जाते हैं, सोसाइटी में एडजस्ट जल्दी हो जाते हैं, ठीक है, टॉक्टिव होते हैं और स्पोर्टिव होते हैं। तो ये सारी करेक्टरिस्टिक्स किसके अंडर आ गई, ये आ गई आपकी एक्सट्रोवर्ट के अंडर। नेक्स्ट हम देखते हैं इंट्रोवर्ट, ठीक है। इंट्रोवर्ट यानी कि हमारे पास जो दूसरा टाइप था वो था इंट्रोवर्ट। इंट्रोवर्ट जस्ट जो एक्सट्रोवर्ट है उसका उल्टा होगा, उन्हें ज़्यादा लोगों से घुलना मिलना पसंद नहीं होगा, ठीक है, ज़्यादा बात करना उन्हें अच्छा नहीं लगता है, थोड़े बहुत उनके जो फ्रेंड्स होंगे वो थोड़े बहुत होंगे, सेल्फ सेंटर रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। और ये जो पर्सनैलिटी है ये थोड़ी कंजर्वेटिव टाइप की होती है। कंजर्वेटिव कंजर्वेटिव टाइप का मतलब थोड़ी रूढ़िवादी जो सोच होती है जिन पर्सन की, वो थोड़े इंट्रोवर्ट जो है वो टाइप के होते हैं, ठीक है। या तो वो मतलब ये ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करते हैं किसी चीज़ को लेके, जैसे कि अगर कोई रूल है, कोई आ, कोई रूढ़िवादिता है, कोई आ, जैसे कल्चर है या कुछ और चीज़ है, तो जैसी है वैसी ही ठीक है, ठीक है। ये ज़्यादा क्वेश्चन नहीं करेंगे उस चीज़ पे, ये अपने तक ही सीमित रहते हैं। ये आ जाती हैं आपकी जो विशेषताएं हैं वो किसके अंडर आ जाती हैं, इंट्रोवर्ट के अंदर यहाँ पे आ जाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे लिखा है क्रिटिसिज्म। इनका फिर क्रिटिसिज्म भी हुआ, जो हमारे पास ये टाइप अप्रोच थी इसके अंडर क्या आया था, कार्ल जंग की जो हमने क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ा, इनका क्रिटिसिज्म भी हुआ। क्रिटिसिज्म किस बेस पे हुआ? Divide people in two classes, इस बेस पे कि इन्होंने जो पर्सन की पर्सनैलिटी है इसको क्या किया है, दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, या तो पर्सन इंट्रोवर्ट होगा या तो पर्सन एक्सट्रोवर्ट होगा। लेकिन ऐसा ज़रूरी नहीं है कि जो पर्सन इंट्रोवर्ट है वो पूरी तरह इंट्रोवर्ट ही होगा, उसमें कुछ करेक्टरिस्टिक्स या कुछ विशेषताएं हैं, विशेषताएं जो हैं वो एक्सट्रोवर्ट की भी आ सकती हैं और उसी तरह से एक्सट्रोवर्ट में कुछ विशेषताएं इंट्रोवर्ट की भी आ सकती हैं, ठीक है। तो क्या बोला कि इस बेस पे इनका जो है वो क्रिटिसाइज इन्हें किया गया कि ज़रूरी नहीं है कि पर्सन जो है वो सिर्फ दो कैटेगरी में ही डिवाइड हो, या तो इंट्रोवर्ट या तो एक्सट्रोवर्ट। नहीं, some people exhibit characteristics of both extra, extrovert and introvert and may be called ambivert. एक और थर्ड जो है वो पर्सनैलिटी यहाँ पे बताई गई कि ज़रूरी नहीं है कि पर्सन में क्या हो, सिर्फ ये दो ही पर्सनैलिटी के टाइप हो, ठीक है। एक और हो सकता है जिसमें क्या हो, मिक्सअप भी हो सकता है इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट का, और उसको नाम दिया गया यहाँ पे एम्बीवर्ट। क्या नाम दिया गया यहाँ पे? एम्बीवर्ट जो है यहाँ पे इसका जो है वो नाम दिया गया, ठीक है। यहां तक जो है हमारे पास, यहां तक जो है हमारे पास हमने डिस्कस कर ली चार थ्योरीज, ठीक है। I hope कि ये जो चार थ्योरीज थी वो आपको अच्छे से समझ आ गई होंगी। इसमें समझने लायक ये था कि आपको पता होना चाहिए कि कौन से साइकोलॉजिस्ट ने कितने टाइप की जो है वो पर्सनैलिटी को कितने टाइप में डिवाइड किया गया है। जैसे हिपोक्रेट के द्वारा कितने टाइप में उन्होंने डिवाइड किया था, क्रेचमर ने कितने टाइप में डिवाइड किया था, फिर थर्ड हमने शेल्डन के बारे में पढ़ा और फोर्थ हमने कार्ल जंग के बारे में जो है हमने पढ़ा। ये सारी थ्योरीज जो हैं, चारों की चारों थ्योरीज आपके किसके अंडर में आई, आपके आई टाइप अप्रोच के अंडर, ठीक है। अब हम अपना जो है दूसरा जो है इसका पार्ट शुरू करने वाले हैं। इसी में, इसी class में मैं दूसरा पार्ट भी स्टार्ट कर दूंगी, जो आता है आपका, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, theory adopting the trait approach, ठीक है। पहली थी हमारी टाइप अप्रोच के अकॉर्डिंग, जो हमने चार थ्योरी डिस्कस कर ली। अब हम करेंगे ट्रेट अप्रोच के अंडर जितनी भी थ्योरीज आएंगी उनको यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। I think trait के अप्रो ट्रेट के अकॉर्डिंग जो है वो दो थ्योरीज ही हैं, ठीक है। यहाँ पे आज जो है हम एक थ्योरी को यहाँ पे डिस्कस कर लेंगे। ट्रेट अप्रोच का क्या मतलब है? ट्रेट ट्रेट होते हैं हमारे अंदर के गुण, ठीक है। अब गुणों के आधार पर जो है वो अलग-अलग साइकोलॉजिस्ट ने कैसे पर्सनैलिटी को डिफाइन किया, वो हम यहाँ पे जो है डिस्कस करेंगे। This approach make use of the personality trait for identifying and describing of an individual. ठीक है, इस अप्रोच में क्या किया गया, इस अप्रोच में यूज किया गया ट्रेट को, पर्सनैलिटी ट्रेट को, जो गुण होते हैं व्यक्तियों में, ठीक है, उनको पहचानने के लिए, उनको डिस्क्राइब करने के लिए किसी पर्सन की, ठीक है, किसी भी पर्सन की जो गुण है उनको डिस्क्राइब करने के लिए या पहचानने के लिए यहाँ पे जो है वो अलग-अलग साइकोलॉजिस्ट ने अपने अकॉर्डिंग ट्रेट के बारे में, अलग-अलग ट्रेट के बारे में जो है यहाँ पे बताया। ठीक है, फर्स्ट हम ट्रेट अप्रोच के अंडर जो पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे ऑलपोर्ट ट्रेट अप्रोच। कौन सी? अल्पोर्ट ट्रेट अप्रोच। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट जो है वो अप्रोच है, या आप थ्योरी कह लीजिए। किसके अंडर आती है? ये आती है आपकी ट्रेट अप्रोच के अंडर। ठीक है, इसके अकॉर्डिंग क्या था, ये जो थ्योरी थी इनके अकॉर्डिंग क्या था, according to Allport personality trait are the basic unit of the structure of our personality. According to Allport क्या था कि पर्सनैलिटी ट्रेट जो होते हैं, जो पर्सनैलिटी के कुछ गुण होते हैं, वो बेसिक यूनिट होते हैं किसी की पर्सनैलिटी के। ठीक है, जो हमारे पास बेसिक क्या होते हैं, ये जो पर्सनैलिटी है, ये जो ट्रेट है, आर द बेसिक यूनिट होते हैं। ये क्या होते हैं, बेसिक यूनिट होते हैं किसी की पर्सनैलिटी के बारे में जानने के लिए। अगर हमें किसी पर्सन की पर्सनैलिटी को जानना है तो हमें उनके ट्रेट के बारे में जानना होगा, उनके गुणों के बारे में जो है वो जानना होगा। ठीक है, Allport and one of this colleague Edward analysed about 18,000 term taken from a dictionary that could be used by people to describe each other, and they finally came up with a total of 4,541 traits from describing human behavior. ये जो पूरी कहानी है, अगर मैं शॉर्ट में आपको बताऊं कि ये क्या हो रहा है, इसका ये मतलब है कि जो आलपोर्ट थे, जो साइकोलॉजिस्ट थे, उन्होंने अपने कोलीग के साथ मिलकर एक डिक्शनरी में से, इंग्लिश डिक्शनरी में से क्या किया, 18,000 वर्ड्स को क्या किया, कलेक्ट किया। ठीक है, 18,000 वर्ड्स क्या थे, ये एक टाइप के ट्रेट थे। ट्रेट मतलब गुण थे जो व्यक्तियों में उन्होंने अलग-अलग देखे थे। ठीक है, वो वर्ड्स वहां से उन्होंने उठाए, फिर उस उन वर्ड्स को भी क्या किया, थोड़े बहुत उनमें आ, काट छांट की, मतलब जो सिनोनिमस थे, जो एक जैसे जिनका मीनिंग लग रहा था, या जो कुछ ज़्यादा ही मतलब आ, एक वर्ड से आ, जो वो विपरीत अर्थ बता रहे थे, कुछ काट छांट कर जो है वो कितने आ, उन्होंने बताए, उन्होंने बताए 4541 वर्ड्स जो या फिर ट्रेट जो थे वो निकाले उन्होंने वहां से। ठीक है, किसी ह्यूमन या किसी पर्सन की पर्सनैलिटी को डिफाइन करने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट उन्होंने बात की फिर उन ट्रेट को भी उन्होंने क्या किया, जो उन्होंने आ, कितने थे 4541 जो ट्रेट उन्होंने 18,000 में से आ, जो काट छांट कर उन्होंने बताए थे, उनको भी जो 4000 थे उनको भी क्या किया, तीन कैटेगरी में डिवाइड कर दिया, ठीक है। जो ऑलपोर्ट थे उन्होंने क्या किया, तीन कैटेगरी में उन ट्रेट को क्या किया, डिवाइड कर दिया, ठीक है। फर्स्ट उन्होंने जो ट्रेट था वो था कार्डिनल ट्रेट। यहाँ पे कार्डिनल होगा, गलती से डबल ओ लिख दिया है, ए होगा यहाँ पे, ठीक है। कार्डिनल ट्रेट, ठीक है, थ्री थ्री मेन टाइप उन्होंने बताई। ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि जो अल्पोर्ट थे उन्होंने कितने टाइप की जो थी वो आपके पास ट्रेट बताए थे, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि तीन टाइप के जो थे वो अल्पोर्ट के द्वारा ट्रेट बताए गए थे, ठीक है। फर्स्ट था यहाँ पे कार्डिनल ट्रेट, ठीक है। ये कार्डिनल ट्रेट क्या होते हैं, ये पर्सन, अगर हमें किसी पर्सन के बारे में, किसी पर्सन की पर्सनैलिटी के बारे में जानना है तो क्या है, हमें उन ट्रेट के बारे में क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। तो कुछ कार्डिनल ट्रेट होते हैं, वो क्या होते हैं, ये जो ट्रेट होते हैं, ये जो गुण होते हैं, ये मोस्ट एक्टिव होते हैं, ठीक है। ये मतलब बंदे को देखते ही हमें पता लग जाएगा कि इसकी जो आ, अगर हमें उन ट्रेट के बारे में पता होगा तो हम किसी पर्सन को देखते ही बता सकते हैं कि इसकी जो पर्सनैलिटी होगी वो कैसी होगी, ठीक है। ये most active and dominant trait of one's personality, और ये मतलब ज्यादा प्रभाव डालने वाले ट्रेट होते हैं किसी पर्सन की पर्सनैलिटी पर, ठीक है। मतलब उनको देखते ही हम बोल सकते हैं कि इस पर्सन में, इस पर्सन की पर्सनैलिटी ऐसी होगी, अगर हमें उन ट्रेट के बारे में पता है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लूं सेंस ऑफ ह्यूमर, ठीक है। तो ये जो सेंस ऑफ ह्यूमर होता है, ये व्यक्ति की जो पर्सनैलिटी है वो उसमें जो है वो हर सिचुएशन में दिखता है। जो सेंस ऑफ ह्यूमर है ये क्या होगा, वो जो हमारे पास पर्सन है उसकी पर्सनैलिटी की हर सिचुएशन में दिखेगा वो, ठीक है। चाहे वो कैसी भी सिचुएशन हो, वो सेंस ऑफ ह्यूमर जो है वो हमें दिखेगा। मतलब ये कैसा ट्रेट है, ये मोस्ट एक्टिव ट्रेट है और ये डोमिनेंट होगा, ठीक है। जैसे अगर हम सत्य और अहिंसा की बात करें तो आ, कौन सा नाम हमारे दिमाग में आता है, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है महात्मा गांधी जी का नाम, ठीक है। जब भी हम क्या ट्रुथ और नॉन वायलेंस की बात करें तो क्या एकदम से हमारे दिमाग में क्या नाम आएगा, महात्मा गांधी जी का। यानी कि ये कुछ ऐसे ट्रेट होते हैं जो बहुत ही एक्टिव होते हैं, ठीक है। होते ये एक और दो ही हैं, जैसे मैंने यहाँ पे लिखा है, ठीक है। होंगे ये कम मात्रा में ही होंगे, लेकिन ये क्या होंगे, बहुत ही प्रबल होंगे, ठीक है, मोस्ट एक्टिव होंगे, ठीक है। जैसे अगर हम सच बोलने की बात करें तो किसका नाम हमारे दिमाग में आता है? राजा हरिश्चंद्र का, है ना? तो ऐसे मतलब जो बहुत ही एक्टिव ट्रेट होंगे किसी पर्सन में, वो कहलाए जाएंगे आपके पास कार्डिनल ट्रेट, ठीक है, जिसे हमें मतलब एक दो ट्रेट से ही हमें पता लग जाएगा कि इस पर्टिकुलर पर्सन की जो है वो पर्सनैलिटी कैसी है, अगर हमें उन ट्रेट के बारे में पता होगा कि ये ट्रेट जो है ये पर्सनैलिटी के बारे में बताते हैं। सेकंड यहाँ पे आता है सेंट्रल ट्रेट, ठीक है, ये होते हैं कुछ पांच दस ट्रेट। ये general characteristics that form the basic foundation of personality, ये कुछ जनरल करेक्टरिस्टिक्स होती हैं, ठीक है, कुछ सामान्य जो है हमारे पास विशेषताएं होती हैं, ठीक है, ये अक्सर जो है वो पर्सन की पर्सनैलिटी में शो हो जाती हैं, ठीक है, ये ज़्यादा डोमिनेंट नहीं होती हैं लेकिन इंपॉर्टेंट होती हैं। जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल लिखा हुआ है, शाइनेस हो गया, इंटेलिजेंस हो गया, या फिर ऑनेस्टी हो गया, ठीक है, they are present to varying degree in each person, यानी कि ये हर एक पर्सन में होंगी। जो सेंट्रल ट्रेट हैं ये कुछ पाँच दस ट्रेट होते हैं। अगर किसी पर्सन की पर्सनैलिटी के बारे में हमें जानना है तो हमें क्या है, ये सेंट्रल ट्रेट पता होने चाहिए, ठीक है, कि ये सेंट्रल ट्रेट जो है वो होते क्या क्या हैं, जैसे शाइनेस हो गया, इंटेलिजेंस हो गया, ऑनेस्टी हो गया, ठीक है, अगर ये सब ट्रेट हमें पता होंगे तो हम सामने वाले की पर्सनैलिटी के बारे में बता पाएंगे, ठीक है। और ये जो सेंट्रल ट्रेट होते हैं ये हर किसी में पाए जाते हैं, बस डिफरेंस क्या होता है, डिग्री का डिफरेंस होता है, ठीक है, कि कौन से पर्सन में कितनी डिग्री में शाइनेस है, कौन से पर्सन में कितनी डिग्री में इंटेलिजेंस है, ठीक है, वो थोड़ा बहुत वेरी करता है। लेकिन ये जो सेंट्रल ट्रेट हैं ये पाँच से दस होते हैं, जो कि क्या है हर पर्सन में जो है यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। तो ये तो बात होगी कि सॉरी, ये बात होगी हमारे पास कार्डिनल ट्रेट की और सेंट्रल ट्रेट की। थर्ड हमारे पास आता है यहाँ पे सेकेंडरी ट्रेट, ठीक है, कौन से सेकेंडरी ट्रेट, यहाँ पे दो हमने बात की, कार्डिनल ट्रेट की और सेंट्रल ट्रेट की। थर्ड आता है हमारे पास सेकेंडरी ट्रेट। ये सेकेंडरी ट्रेट क्या होते हैं, they are only seen in certain situation और अंडर स्पेसिफिक सर्कमस्टांसेस, ठीक है, ये ऐसे ट्रेट होते हैं, ये किसी पर्सन के ऐसे गुण होते हैं जो हमें कभी-कभी दिखाई देते हैं, ठीक है, किसी आ, किसी खास जो सिचुएशन है उसमें ही दिखाई देंगे। ये जैसे आ, हमारे पास फर्स्ट ट्रेट था कार्डिनल ट्रेट, जो बहुत ही एक्टिव था, आ, जो प्रबल था बहुत ही ज़्यादा, वो क्या था, वो उनकी हर सिचुएशन में दिखाई दे रहा था, ठीक है। अगर कोई आ, सच बोलता है तो वो आ, हर सिचुएशन में हमें दिखाई देगा, महसूस होगा, ठीक है। अगर कोई जो है वो आ, जिसका सेंस ऑफ ह्यूमर अच्छा है तो वो हर सिचुएशन में हमें पता लगेगा कि इसका सेंस ऑफ ह्यूमर जो है वो बहुत अच्छा है या इसके पास सेंस ऑफ ह्यूमर है, ठीक है। तो वो हमें हर सिचुएशन में पता लग, लगेगा और हमें पता लगेगा कि इसमें जो है वो कार्डिनल ट्रेट है। तो उसी तरह से सेकेंडरी ट्रेट क्या होते हैं जो हमें कभी-कभी दिखाई देते हैं किसी किसी सिचुएशन में, ठीक है, जैसे सेल्फिशनेस हो जाना, ठीक है, सेल्फिश होना, स्वार्थी होना, ये हर सिचुएशन में हमें दिखाई नहीं देगा, ठीक है। से ग्रीडी होना, या फिर जैसे a friend person get angry when people try to tickle him, ठीक है। जब या फिर आपका कोई ऐसा दोस्त जो मतलब वैसे तो फ्रेंडली है आपके साथ, लेकिन जब उसे कोई परेशान करता है तो वो क्या है, गुस्सा हो जाता है, ठीक है। मतलब ऐसे ट्रेट जो कभी-कभी दिखाई दे, ठीक है, या फिर किसी पर्टिकुलर सिचुएशन में दिखाई दे, ठीक है, वो कहलाते हैं हमारे पास सेकेंडरी ट्रेट, ठीक है। तो ये आगे हमारे पास सेकेंडरी ट्रेट। तो यहाँ पे जो थी ये ट्रेट अप्रोच की हमने फर्स्ट जो है वो थ्योरी यहाँ पे कंप्लीट की, वो कौन सी थी, आलपोर्ट की ट्रेट अप्रोच थ्योरी थी, ठीक है। इसके अंडर जो है हमने तीन ट्रेट के बारे में पढ़ा। तीन ट्रेट कौन कौन से, एक तो कार्डिनल ट्रेट, दूसरा सेंट्रल ट्रेट और थर्ड आगे हमारे पास सेकेंडरी ट्रेट, ठीक है। इन ये जो ट्रेट हैं, क्वेश्चन आपसे पूछा हुआ था HP TET के जो एग्जाम है वहां पे ये क्वेश्चन आया हुआ था कि ये जो ट्रेट हैं आलपोर्ट के द्वारा जो है वो कौन से ट्रेट दिए हुए दिए हुए हैं। तो ऑप्शन में वहां था, एक में था कार्डिनल, एक जो लाइन थी मतलब एक जो फर्स्ट ऑप्शन था उसमें ये तीनों ट्रेट लिखे हुए थे, कार्डिनल, सेंट्रल और सेकेंडरी, और नीचे वाले जो ऑप्शन थे उनमें अलग अलग ट्रेट जो वो लिखे हुए थे। तो आपको पता होना चाहिए कि आलपोर्ट के द्वारा जो है वो कौन-कौन से ट्रेट जो है वो दिए गए हैं, ठीक है। वैसे तो जो ट्रेट होते हैं वो मेनली जो है वो दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं कॉमन ट्रेट और एक होते हैं पर्सनल ट्रेट, ठीक है। जो कॉमन ट्रेट होते हैं, कॉमन ट्रेट का मतलब है, ट्रेट से आप समझोगे गुण, है ना, जो मैंने पहले बताया हुआ है। कॉमन ट्रेट का मतलब है वो ऐसे गुण जो सभी में पाए जाएंगे, ठीक है, वैसे गुण जो सभी में, सभी पर्सन में पाए जाएंगे। और जो पर्सनल ट्रेट हो, होते हैं वो उस पर्टिकुलर पर्सन में ही पाए जाएंगे, ठीक है, जिसकी पर्सनैलिटी के बारे में हम जानना चाहते हैं या फिर बताना चाहते हैं, ठीक है, तभी वो क्या बनेगी, एक यूनिक पर्सनैलिटी जो है वो बन के आएगी, ठीक है। तो दो टाइप के ट्रेट वैसे मेनली तो दो टाइप के होते हैं, लेकिन इनके अकॉर्डिंग इन्होंने कितने टाइप के बताए हैं, तीन टाइप के जो है यहाँ पे डिस्कस किए हुए हैं। नेक्स्ट जो हमारी class होगी, हम इसी ये जो ट्रेट थ्योरी है इसी को ही आगे डिस्कस करेंगे। इसमें हम जो अलग हमारे पास साइकोलॉजिस्ट थे उनके अकॉर्डिंग हम समझेंगे कि उन्होंने ट्रेट के बारे में क्या बताया, ठीक है। जो टाइप थी आ, इसमें कंफ्यूज मत होइएगा, जो हमारे पास टाइप अप्रोच थी उसके अंडर हमने चार थ्योरी को डिस्कस कर लिया है। अब हम पढ़ रहे हैं अपनी ट्रेट थ्योरी को, और जिसके अंडर भी हमने फर्स्ट थ्योरी को डिस्कस कर लिया जो थी आलपोर्ट की थ्योरी, ठीक है, आलपोर्ट ट्रेट थ्योरी, ठीक है। अब हम सेकंड इसमें थ्योरी जो है वो कैटल की थ्योरी जो है यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जो हम अपनी जो है वो नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे। तो तब तक के लिए thank you, have a nice day.